Hello friends, my name is Swapnil Srivastava और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल NAYI RAFTAAR। फ्रेंड्स, आप जब नया फ़ोन लेने जाते हैं तो आपको किन पॉइंट्स का ध्यान रखना है, इस वीडियो में अपन यही डिस्कस करेंगे। तो जो सबसे पहला पॉइंट है वो टेक्निकल तो नहीं है, पर ये बहुत ज़रूरी है। आप इसे बोल सकते हैं कि ये मैंडेटरी है कि सबसे पहले आप अपना एक पर्पस और बजट डिसाइड कीजिए नए फ़ोन को लेने के लिए। आपको फ़ोन में करना क्या है, आपको normal social media apps use करने हैं, हल्के फुल्के ब्राउजिंग्स करने हैं, लाइट्स गेम खेलने हैं, या आपको कोई मल्टीटास्किंग करना है, हैवी गेम्स खेलना है, कि आपको फोटोग्राफी का शौक है। आपको उस अकॉर्डिंगली अपना फ़ोन डिसाइड करना चाहिए और एक बजट फिक्स कीजिए। उसमें 19-20 का फ़र्क तो समझ में आता है, पर बहुत ज़्यादा आपको बजट में बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कुछ टाइम में बाद आप वैसे भी अपना फ़ोन चेंज कर देंगे और इसका रीसेल वैल्यू कुछ मिलेगा भी नहीं। और एक चीज़ ध्यान रखिए, कभी भी किसी का देखा देखी या फिर सोशल मीडिया में हाइप किया गया नया मॉडल को अगर आप, आप लेते हैं और आप सोचते हैं कि ये एक लेटेस्ट मॉडल है, तो ये आपकी बहुत बड़ी गलतफहमी है, क्योंकि कुछ ही महीने में कोई और मॉडल आएगा और आपका ये फ़ोन आउटडेटेड हो जाएगा। तो आज की डेट में लेटेस्ट मॉडल कुछ भी नहीं होता, तो आप अपने पर्पस और बजट पर स्टिफ रहिए। सबसे पहले आप क्या कीजिए, एक पेन पेपर ले लीजिए और इन पॉइंट्स को लिख लीजिए। ये पॉइंट्स वैसे तो हर कोई जानता है, पर जब नया फ़ोन लेने की बारी आती है तो हम इनका ध्यान ही नहीं देते और बस मार्केटिंग के हिसाब से नया फ़ोन ले लेते हैं। तो एक फ़ोन में जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है उसका प्रोसेसर, जिसे हम चिपसेट भी बोलते हैं। ये आपका चिपसेट जितना पावरफुल होगा, आपका फ़ोन का परफॉर्मेंस उतना ही शानदार होगा। और जो कॉमन चिपसेट्स आते हैं वो स्नैपड्रैगन के हैं, एप्पल के, एक्सिनोस के, किरिन के या मीडियाटेक का हीलियो, ये सबसे कॉमन चिपसेट्स होते हैं। तो आप अपने बजट के हिसाब से देखिए कि उस बजट में सबसे अच्छा चिपसेट कौन सा है और वो कौन सी कंपनी प्रोवाइड कर रही है, और आप उस फ़ोन को कंसीडर कीजिए। सेकंड पॉइंट जो आता है वो है रैम। वैसे आप मिड रेंज में देखेंगे तो दो, तीन, चार जी बी का रैम मिलता है। हाई एंड में आजकल आठ से बारह जी बी भी मिलता है और कुछ कुछ तो सोलह जी बी रैम देने की भी बात कर रहे हैं। पर अगर आप मल्टीटास्किंग भी करते हैं तो भी मुझे लगता है कि तीन से चार G B RAM is more than sufficient. आप उतना रैम के साथ अच्छे से काम कर सकते हैं, पर इससे कम रैम मत लीजिए। अब फ़ोन के डिस्प्ले की बारी।
आजकल तो बड़े बड़े डिस्प्ले का फैशन चल गया है। अब तो 6.9 इंच तक का डिस्प्ले मिल रहा है, जिसे आजकल हम लोग फैबलेट बोलते हैं कि फ़ोन प्लस टैबलेट को मिलाकर एक फैबलेट बन गया है। पर आज के जो यूजेस हैं, जैसे गेम्स खेलने हैं या मीडिया यूज़ करना है, अमेज़ॉन देखते हैं, हॉटस्टार देखते हैं, मूवीज़ देखते हैं, तो बड़ा स्क्रीन ज़रूरी है। तो मुझे लगता है कि कम से कम 5.7 इंच तक का स्क्रीन तो आपको लेना ही चाहिए। अब डिस्प्ले की क्वालिटी की बारी कि आपको एच डी लेना है कि एच डी प्लस लेना है, तो आज की डेट में मिड रेंज में भी आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाएगा, ये बहुत अच्छा है। तो डिस्प्ले आप 5.7 इंच प्लस एच डी प्लस ले सकते हैं, ये आपको बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देगा। अब स्टोरेज की बारी, तो स्टोरेज तो खैर बहुत ज़रूरी है और नॉर्मल मिड रेंज फ़ोन में भी आपको सिक्सटी फोर जी बी के आसपास का स्टोरेज मिलता है और हाई एंड फ़ोन में तो वन ट्वेंटी एट जी बी से लेकर पाँच सौ बारह जी बी भी आपको मिलता है। पर मुझे लगता है कि आज के लाइफ में जो यूजेस है, आपको वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज तो कंपलसरी है ही, और आप ऐसे फ़ोन को भी कंसिडर कर सकते हैं जिसमें आपको स्टोरेज बढ़ाने के ऑप्शन मिले, मतलब आप स्टोरेज को एक्सपेंड कर सके। तो इस पॉइंट को भी ध्यान रखिए। अब बैटरी बैकअप, तो बैटरी बैकअप आप ऐसा लीजिए कि कम से कम सिक्स प्लस आवर्स का आपको स्क्रीन ऑन टाइम मिले। मेन पर्पस अपना क्या है कि एक बार फुल्ली चार्ज करने पर आपका पूरा दिन बैटरी आराम से चल सके और आपको बीच में कोई दिक्कत ना आए। तो अगर फिगर में ही बात करें तो आपको कम से कम फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी और फास्ट चार्जिंग, ये तो आज के डेट में कंपलसरी है ही। पर अगर आपके बजट में इससे कोई अच्छा कॉम्बिनेशन मिल जाए तो वो तो सोने पे सुहागा है। आज के डेट में फ़ोन में आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या लगता है? कैमरा, क्योंकि इसी से लिया फ़ोटो तो आपको फेसबुक में डालना है, इंस्टाग्राम में फॉलोअर्स बढ़ाने हैं। वैसे भी कैमरे को लेके एक बहुत बड़ी myth है कि जितना ज़्यादा megapixel उतना शानदार फ़ोटो, पर यह पूरी तरह सही नहीं है, क्योंकि एक अच्छे फ़ोटो के लिए बहुत सारे कॉम्बिनेशन पे डिपेंड करती है। तो ये एक मार्केटिंग गिमिक ही है कि जितना ज़्यादा megapixel उतना अच्छा फ़ोटो। तो आप क्या कर सकते हैं कि जो मॉडल आपको लेना है वो अगर आपके फ्रेंड्स या रिलेटिव्स में से किसी के पास है तो आप उसके पिक्चर सैंपल्स देख सकते हैं, नहीं तो ऑनलाइन भी या यूट्यूब में भी आपको सारे मॉडल्स के पिक्चर सैंपल्स देखने को मिलते हैं। एक बार आप उसे देख लीजिए और फिर डिसाइड कीजिए कि कौन सा कैमरा आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से बेस्ट है, और वैसे ही आप अपना फ़ोन लीजिए। अब कुछ छोटी-छोटी बातें, आपको पता होगा कि हर कंपनीज के यूआई अलग-अलग होते हैं और ये पूरी तरीके से अलग होते हैं, डिफरेंट होते हैं। तो अगर आप सैमसंग से ओप्पो में स्विच कर रहे हैं तो हो सकता है आपको काफ़ी तकलीफ़ हो। तो अगर आपको ओप्पो लेना है तो किसी के पास ओप्पो फ़ोन है, आप एक बार उसका यूआई देख लीजिए कि वो आपको सूट करेगा कि नहीं करेगा। और एक चीज़ और, अगर आप मेट्रोज़ में या बड़े शहर में नहीं रहते तो जो भी आप मॉडल ले रहे हैं सबसे पहले देखिए उसका सर्विस सेंटर का रिस्पॉन्स अच्छा है कि नहीं है, क्योंकि बाद में ये सबसे ज़रूरी पॉइंट बन जाता है। तो बस यही थे कुछ पॉइंट्स जो हमको नए नए फ़ोन लेने टाइम ध्यान रखना चाहिए। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये आप अक्सर भूल ही जाते हैं। तो मिलते हैं फिर ऐसे ही वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। Bye bye.